हलो दोस्तों तो कैसे आप लोग आज मैं आप लोग का बताने वाला हूं एक टायर कैसा फुल ब्लेक करने करते हैं अगर अपना कार वाश कर लो फुल चगा चग कर लो पर अगर तायर लाल लाल दीखे ना तो आपको लगे घर कार तो वाज दिखने में अच्छा दिखता है आपको बताने हो तो आपको अच्छा दिख़ेगा तो आपको कार बिल्कुल अच्छा दिखता है लाल लाल टायर लग तरीका बताने बला हूं तो मैं ज्युदार थाम लोगा फटाक से अब यह कैसा करने देखा ठीक है अब इस वीडियो को उना देखो आपको समझ में आ यह देखो यह मेरे पास GPT का शेंपू है प्लस मेरे बश्च है मैं हर चीज से इसको घिस को गाना देखोंगा ना देखो शेंपू मार के और ब्रस घिस के देखना फूर भी दिखना जो टायर होता ना वह ब्लैक नहीं होता है तो मैं बाद में एक्चुल लगाने का रहता है आपको बद्राइब सब्सक्राइब सबस्क्राइब लोगाना तो मैं पहले यह ले लिए मैं पानी पानी फूल तरिए और मैं समस्पर पानी करते हैं और पांटी नाल अए शेंपू में बहुत कर पहादा यह तो फूरा गंदchnी all अब करो हाए मैसिन देखो अब रहा हुआ वो गंदा निकलने के बाद देखने लाल देसी पाइए लगा निकलते से नरहेए और फीर भी टायर देखना आरे निया कि Buenos हो ऺाधि दिश दिया ओक है ऐसा इन एक इम मेने कपडमार दिया फिर से पर रुणे ब्रश्र मनने के बाद आपका मर् защ बढ gaan बढ़ा यह जलत liberalग झालता है अब पानी मार देंगे से अच्छां अर यह प्यू घ्ल लगा दिया और फ्रत में ब्रप्लोश से घृस दिया इस निए अर घ्ल गड है ना आप अब करीब से देखों के तो अब को लाल लाल दिखेंगा मुठी टाइफ है चलो ठीक है है चलो डाय सुखने दो तो चलो मैं तब तो काम करता हम आपको गाना सुना देता हुँ चुटा सा अवाज नहीं अब तुम जाओ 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 इधान पीछे पिछए से जाओ मैं किसी और कहूं फिल सीicon तो दोस्तों टायर देखो अभी बिल्कुल सूख गया है पर देखो जो लाल लाल दो है न आप सूख ने कहाँ वापस इसे लाल लाल दिख रहा है आपको मैं कैमेरा नजद दिख लाकर के दिखा आपको क्लियर दिख जाएगा यह देखो अब मैंने सुखा लिया तो वापस थोड़ा बहुत क्लीन हुआ रहेगा पहले से ज्यादा ब्रॉस भी मारा इसलिए गंदा बिल्कुल निकल गया होगा और फिर भी देखो पुरा ना तैसा दिख रहा है ना आपको दिख रहा होगा यह सामान मेरा पड़ा है यह घिस के दोने का बाद भी यह हाल है अना ब्र बाते बता रहा पर एक्चुली ऐसे होता है मैं पहले बार बीटायर का ऊपर वीडियो बना तो बहुत सरा गाली पड़े पर एक्चुली जो लोग ने अपलाई करके देखा उनको यूज हो गया वो लोगोंने बहुत सब्सक्राइब आच्छा था तो मैं आपको टायर के ल ब्लैक दिखिए शाइनिंग दिखेगा कोई टेंशना बात ने कि यह जो होना रबर मचल रहते हैं और जो डेश्बूर जो होता है वो फाइबर मचल होते है तो वह उपर जो रबर टाइप रहे तो इसमें उसी तरह काम चल जाता तो आपको अलग से पॉलिश टायर कोई ज कुछ करिदने का जोरूत नहीं है कि अपने बस नॉमल कार वास कर दो है ना और जैसे अगर आप वाशिंग सेंटर तो इसको अगर कर देना है तो लास्ट में क्या करो चारा सा क्या करो बस इसको एक राउंड हलका सा एक पॉलिश लागा दो डेश्बूर पोलिश टायर में जब बस चंप का अपका कस्टमर खूश हो जाएगा अगर आपको अपना खुद का कार है तो आप यह सकते हो अगर आपको वाशिंग सेंटर तो आप ऐसा डेश्बूर पोलिश इसको आप अपलाई कर सकते हो और दूसरा बात मैं आपको बता देखो यह जो शेंपू है दो जाएगा इस पूड़का अपने तो मैंने क्या किया देखा इसा इसको आप तो कपड़े में जड़ा सा लग जाएगा तो तो जाए तो आपको इसको अप्लाई करना है यह देखो एसा कि मैंने तो आपको यह आराम से लागा कि दिखा रहा हूं आप इसा फार्च करके लगा सकते हूं आपकर इस कपड़े के जगब यूज करोंगे माइक्रोफाइब कुलाथ तो ज्यादा अच्छा हो जाएगा इसका फिर्फ टैर्थ मैं पूराना हो गया है तो आपना अपना मसला है यह जहां पर रहता हूं वह देखो पॉलिश करके हो गया है अब बिल्कुल देखें एक्दम चका चक हो गया है आपको मैं कैमेरा नसदीक लाकर दिखाता हूं देखो टायर कितना चमकर है फुल ब्लैक हो गया है शाइनी वोग लिए रहे तो दोस्तों देखा ना अपने रिजल्ट कितना क्लियर रहे है इना है डिफिरेंट देखा बिल पुराना हो जाता है आप जैसे इस पॉलिश को लगाते हो बिल्कुल एकदम ब्लैक हो जाता है तो यह वहाला पॉलिश यूज कर सकते हो तो आप मुझे कमेंट करके बाता आपको वीडियो कितना अच्छा लगा क्या बुरा लगा आपको क्या सजीशन है आपका मैं हर कमेंट पढ़ता हो है तो वीडियो देखने के लिए थैंक्यों सोमाच अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब करो बाइबाइब